नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू स्पोर्ट्स नॉलेज। तो गाइस आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आईएसएल 2021 से रिलेटेड और भी कुछ नए और इंपॉर्टेंट जानकारी के बारे में। लेकिन गाइस उससे पहले एक और बात की अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके साथ में जुड़ी नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेट कर लेना, ताकि आगे जाकर भी आईएसएल 2021 से रिलेटेड हर एक जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलता रहे। तो चलिए अब बिना किसी देरी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा सबसे पहला अपडेट्स निकल कर आया है भाई atk mohun bagan के तरफ से। तो गाइस atk mohun bagan ने यहाँ पर उनका इंग्लिश डिफेंडर John Johnson को एक बार फिर से रिसाइन करने वाले हैं आईएसएल 2021 के लिए उनका आठवें फॉरेनर्स के तौर पर। हालांकि इसके बारे में अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट्स निकल कर नहीं आया है, लेकिन बहुत जल्द ही atk mohun bagan यहाँ पर John Johnson को रिसाइन करने वाले हैं। उसके बाद अगर बात किया जाए Northeast United FC के बारे में तो गाइस Northeast United FC ने यहाँ पर दो नए इंडियन अटैकर्स को ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है अगले सीजन के लिए। बहुत दिन पहले ही मैंने आप सबको ये अपडेट्स दे दिया था कि Northeast United FC इन दोनों प्लेयर्स को साइनिंग करने वाले हैं और भाई आप यहाँ पर Northeast United FC की तरफ से ये दोनों ही प्लेयर्स का साइनिंग ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया है, जिनमें से पहला खिलाड़ी है भाई रोछार जेला। ये एक 22 वर्षीय अटैकिंग मिडफील्डर है। इन्होंने इससे पहले आइजोल एफसी के यूथ टीम की तरफ से खेला है और उसके बाद आई लीग के अंदर भी इन्होंने आइजोल एफसी की तरफ से खेला है। और गाइस रोछार जेला यहाँ पर लास्ट आई लीग सीजन का टॉप इंडियन गोल स्कोरर है। और उसके बाद दूसरा खिलाड़ी है भाई लाल खाउपुई माउया। इनका एज है 28, एज ए सेंटर फॉरवर्ड यानी कि स्ट्राइकर के पोजीशन में ये खेलते हैं। इससे पहले इन्होंने 2018-19 आई लीग सीजन के अंदर आइजोल एफसी की तरफ से खेला है और लास्ट ईयर ये खेल रहा था चर्चिल ब्रदर्स एससी की तरफ से। और गाइस लाल खाउपुई माउया का अगर करंट फॉर्म देखा जाए तो ये कमाल का फॉर्म में चल रहा है। इन्होंने गाइस अपना करियर का लास्ट 24 मैचेस के अंदर 14 गोल किया है और ये last year I league season का हाईएस्ट वैल्यूएबल इंडियन प्लेयर्स भी है। तो इन दोनों ही प्लेयर्स को गाइस Northeast United FC ने यहाँ पर ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है आईएसएल 2021 के लिए और अब ये दोनों ही खिलाड़ी आईएसएल 2021 के अंदर हाईलैंडर के तरफ से ही खेलते हुए नजर आएंगे। और उसके बाद अगर बात किया जाएगा इस Northeast United FC का स्टार खिलाड़ी फेडरिको गैलेगो और उनका हेड कोच गेरार्ड नास के बारे में, तो गाइस यहाँ पर गैलेगो और गेरार्ड नास बहुत जल्दी ही इंडिया पहुंचने वाले हैं और इंडिया पहुंचने के बाद वो आईएसएल 2021 का जर्नी यानी कि प्री सीजन स्टार्ट करने के लिए बहुत जल्दी ही गोवा भी पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट अगर बात किया जाए East Bengal फुटबॉल क्लब के बारे में तो गाइस East Bengal यहाँ पर बहुत जल्दी ही साइन करने वाले हैं एक आयरिश फुटबॉलर को जिसका नाम है भाई एंटोनी पिल्किंगटन। तो गाइस एंटोनी पिल्किंगटन आयरलैंड से बिलोंग करते हैं, एज है 32 और ये खेलते हैं मेनली लेफ्ट विंगर के पोजीशन में। ये गाइस एक मैनचेस्टर यूनाइटेड का यूथ प्रोडक्ट है जिन्होंने मैनचेस्टर यूनाइटेड का अंडर 18 टीम की तरफ से खेला है और उसके बाद इन्होंने इंग्लिश थर्ड टायर लीगा 1 के अंदर टोटल 114 मैचेस खेला है और इंग्लिश चैंपियनशिप के अंदर भी इन्होंने Stockport County, Huddersfield Town, Cardiff City और विगन एथलेटिक के तरफ से टोटल एक सौ उनतीस मैचेस खेला है, जहां पर उन्होंने 24 गोल और 9 असिस्ट भी किया है। और इसके अलावा गाइस प्रीमियर लीग के अंदर भी इन्होंने नॉर्विच सिटी के तरफ से टोटल 75 मैचों में 14 गोल और 5 असिस्ट किया है।
उसके बाद गाइस इंटरनेशनल करियर के अंदर भी इन्होंने आयरलैंड नेशनल टीम को रिप्रेजेंट कर चुका है। तो भाई यहाँ पर एंटोनी पिल्किंगटन बहुत ही जबरदस्त एक खिलाड़ी है। लेफ्ट विंग के अलावा ये राइट विंगर और सेंटर फॉरवर्ड के पोजीशन में भी खेल सकते हैं। और गाइस इनके साथ यहाँ पर एक म्यूचुअल एग्रीमेंट डन हो चुका है East Bengal एफसी का, और बहुत जल्दी ही East Bengal की तरफ से एंटोनी पिल्किंगटन का साइनिंग अनाउंसमेंट किया जाएगा। और इसके अलावा गाइस यहाँ पर एटीके की तरफ से आईएसएल चैंपियन गोलकीपर देवजीत मजुमदार को भी East Bengal बहुत जल्द ही साइनिंग करने वाले हैं। चलिए यहाँ पर इन दोनों ही प्लेयर्स के बारे में जब भी East Bengal की तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया जाएगा तो मैं आप लोगों को एक बार फिर से जरूर इन्फॉर्म कर दूंगा। और उसके बाद अगर बात किया जाएगा इस एक यूनिक अपडेट्स के बारे में, जो कि इंडियन फुटबॉल के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है। तो गाइस यहाँ पर इंडिया अंडर 17 इंटरनेशनल टीम का खिलाड़ी विकास युमनाम, जो कि एक 17 वर्षीय सेंट्रल डिफेंडर है, इनको गाइस यहाँ पर फीफा के द्वारा सिलेक्ट किया गया है top 16 under 17 young players in the world का लिस्ट में, जो कि गाइस यहाँ पर विकास युमनाम और इंडियन फुटबॉल के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है। और guys last year I league के अंदर ये खिलाड़ी इंडियन एरोस की तरफ से जिस तरीके से उभर कर आए थे, उसे देखकर तो ये पता चलता है कि विकास युमनाम आगे जाकर इंडियन फुटबॉल का एक बहुत ही बड़ा फ्यूचर बनने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग एक साथ विकास युमनाम का इस बड़ा अचीवमेंट के लिए उनको कंग्रेचुलेशंस कह देते हैं। और गाइस आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना, जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर कर देना। कोई भी जानकारी के बारे में अगर आप लोगों का दिमाग में कुछ भी कन्फ्यूजन है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और आईएसएल 2021 से रिलेटेड हर एक जानकारी के लिए हमारे चैनल को subscribe करके साथ में जरूर नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेट कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई नए वीडियो के साथ आऊं तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो फिर मिलेंगे अगले एक नए और इंटरेस्टिंग फुटबॉल एपिसोड के साथ, और तब तक के लिए बाय बाय।